नमस्कार, वंदे मातरम दोस्तों, मैं हूं Sitendra सर। मैं यहां पर कुछ physics के क्वेश्चनों के साथ यहां पर उपस्थित हुआ हूं, जो क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है। जो क्वेश्चन एसएससी, बैंक, रेलवे, कक्षा नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं इत्यादि एग्जामों के लिए पूछा जाता है। और आप लोग देख रहे हैं अपना प्यारा सा क्यूट सा चैनल physics और मैथ वाले सर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, ट्रांसफार्मर एक ऐसा यंत्र है, कैसा यंत्र है जो एक उच्च एसी वोल्टेज को निम्न एसी वोल्टेज में बदलता है। दूसरा ऑप्शन है जो निम्न एसी वोल्टेज को उच्च एसी वोल्टेज में बदलता है, सिर्फ एसी में प्रयुक्त होता है, उपर्युक्त सभी। तो देखो दोस्तों, ट्रांसफार्मर क्या होता है? ट्रांसफार्मर मेनली दो प्रकार के होते हैं। एक होता है स्टेप अप ट्रांसफार्मर, एक होता है स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर। जो एक, एक तरह का ट्रांसफार्मर होता है जो कि एसी, निम्न एसी वोल्टेज को उच्च एसी वोल्टेज में बदलता है। मतलब क्या हुआ, अगर कोई यहाँ पर करंट आ रहा है, अगर कोई करंट आ रहा है, अगर क्या हो, करंट का जो वोल्टेज हो वो बहुत ही कम हो, जब वोल्टेज बहुत कम होगा तो क्या करेगा यह, यह इस ट्रांसफार्मर जब निकलेगा तो वोल्टेज को बढ़ा भी सकता है। दूसरा, जब अधिक वोल्टेज है तो वोल्टेज को कम भी कर सकता है। और तीसरा ऑप्शन है कि ये एसी में प्रयुक्त होता है। हाँ दोस्तों, ट्रांसफार्मर जो होता है यह एसी करंट के लिए यूज किया जाता है। अर्थात क्या हो गया कि मेरा जो ऑप्शन होगा यह डी सही हो जाएगा। अच्छा, ये कभी-कभी क्वेश्चन पूछ लेता है कि जो ट्रांसफार्मर होता है यह किस प्रिंसिपल पर कार्य करता है। तो दोस्तों, ट्रांसफार्मर जो होता है यह म्यूचुअल इंडक्शन पर काम करता है। किस पर काम करता है? म्यूचुअल इंडक्शन पर काम करता है ना, स्वप्रेरण का सिद्धांत पर क्या करता है, कार्य करता है। अब आज ले, चलिए लेते हैं आज का दूसरा क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन है कि घरों में फ्यूज तार किस क्रम में जोड़े जाते हैं। जो हमारे घरों में फ्यूज तार यूज किए जाते हैं वह किस क्रम में जोड़ा जाता है। तो ऑप्शन दे रहा है कि समांतर क्रम में, श्रेणी क्रम में, किसी भी क्रम में जोड़ सकते हैं, और कह रहा है किसी भी क्रम में नहीं जोड़ा जाता है। तो क्या समांतर क्रम देखिए दोस्तों क्या होता है, मान लीजिए कोई इलेक्ट्रिक डिवाइस, मान लीजिए मेरा एक बैटरी हो गया, सेल हो गया, और मान लीजिए यहाँ से मैं यहाँ पे कोई इलेक्ट्रिक डिवाइस जोड़ दिया, फिर यहाँ पे कोई इलेक्ट्रिक डिवाइस जोड़ दिया, कोई इलेक्ट्रिक डिवाइस जोड़ दिया, कोई इलेक्ट्रिक डिवाइस जोड़ दिया। ये जो कम्बिनेशन, ये जोड़ने का जो तरीका है, ये कैसा तरीका होगा, ये होता है सीरीज कम्बिनेशन होता है। अच्छा, तो पैरेलल कम्बिनेशन किस प्रकार जोड़ा जाता है, मान लीजिए यहाँ पर कोई बैटरी हो गया, अगर यहाँ मान लीजिए कोई बैटरी है, अगर बैटरी से कुछ जोड़ना है तो मान लीजिए यहाँ पर एक बैटरी हो गया या सेल हो गया कुछ भी, और यहाँ से आपको इलेक्ट्रिक डिवाइस यहाँ पर जोड़ रहे हो ऐसे ले जा करके, फिर यहाँ से फिर एक दूसरा डिवाइस ले आके इस प्रकार से जोड़ दे रहे हो, फिर एक तीसरा डिवाइस यहाँ से लेके जोड़ दे रहे हो, तो ये जो तरीका होगा यह क्या हो जाएगा, पैरेलल कॉम्बिनेशन हो जाएगा, समांतर श्रेणी में जोड़ा जाएगा। तो क्वेश्चन मेरा यह है कि घरों में जो फ्यूज तार होती हैं किस क्रम में जोड़े जाते हैं? तो दोस्तों जो घरों में फ्यूज तार जोड़े जाते हैं वो जोड़ा जाता है श्रेणी क्रम में। कैसे जोड़ा जाता है? श्रेणी क्रम में। देखो होता क्या है कि इस मान लीजिए आपके घर में ऐसे कोई तार आ रहा है, यहाँ पर आपने कोई इलेक्ट्रिक डिवाइस यहाँ पर फ्यूज लगा दिए, फिर आगे आप घरों में अंदर ले जा कर के घरों के अंदर में आप यहाँ पे एक मेन आप बोर्ड लगाते हो, फिर यहाँ से छोटे छोटे बल्ब में, फ़ैन में इत्यादि चीज़ों में आप क्या करते रहते हो, देते रहते हो। अच्छा, तो कभी कभी पूछ लेता है क्वेश्चन कि घरों में जो इलेक्ट्रिक वायरिंग होती है उसमें जैसे बल्ब में, फ़ैन में और भी जो डिवाइसेज हैं उसमें किस प्रकार से तारों को जोड़ा जाता है? तो वो जो दोस्तों वो जोड़ा जाता है किस तरह से, पैरेलल कॉम्बिनेशन में जोड़ते हैं। कैसे जोड़ते हैं? मान लीजिए कोई आपका यहाँ पे एक बोर्ड हो गया, अब इस बोर्ड में से एक बल्ब को देना है इलेक्ट्रिक करंट तो अलग ले आके दे देंगे, फिर फैन को देना है तो अलग ले आके दे देंगे, फिर ट्यूबलाइट को देना है तो फिर यहीं से ले आके दे देंगे। तो ये जो कम्बिनेशन हो गया ये कैसा कम्बिनेशन हो गया, पैरेलल कम्बिनेशन हो गया। अगर अगर यही कम तार को हम लोग ऐसे जोड़ते हैं कि ये अगर यहाँ आपका एक बोर्ड है, अब यहाँ पे एक बल्ब लगा है, यहाँ पे एक फैन लगा हुआ है, यहाँ एक ट्यूबलाइट लगी हुई है, हम ले गए इसमें तार जोड़े, फिर इसमें से इसमें जोड़ दिए, इसमें से इसमें जोड़ के फिर इस प्रकार से जोड़ देते तो ये क्या हो जाता है, सीरीज कम्बिनेशन में हो जाता है। लेकिन ऐसा होता नहीं है। हम लोग, आप लोग दोस्तों घरों में देखते होंगे तो अलग अलग डिवाइसों के लिए अलग अलग स्विच लगे होते हैं। इसका मतलब क्या है कि वो पैरेलल कम्बिनेशन है। तो घरों में हम लोग जो कम्बिनेशन यूज किया जाता है वह कैसा यूज किया जाता है, पैरेलल कम्बिनेशन यूज करते हैं। और जो फ्यूज तार जोड़ते हैं किसमें जोड़ते हैं, तो फ्यूज तार जोड़ते हैं हम लोग श्रेणी क्रम में, मीन्स सीरीज में जोड़ते हैं। तो आपको समझ में आ गया होगा दोस्तों कि घरों में जो डिवाइसेज यूज की जाती हैं, जो फ़ैन हो गया, कूलर हो गया, टीवी हो गया ना, ये सब जो यूज किया जाता है, जो जोड़ा जाता है वह सामान्यतः किसमें जोड़ा जाता है, समांतर क्रम में जोड़ा जाता है। लेकिन जो फ्यूज तार जोड़ते हैं किसमें जोड़ते हैं, श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं। चलिए हम लोग आज का तीसरा क्वेश्चन लेते हैं। कह रहा है कि इन्वर्टर एक यंत्र है। देखते हैं इन्वर्टर कैसा यंत्र है। कह रहा है कि यह एसी को डीसी में बदलता है। अच्छा, फिर दूसरा ऑप्शन कह रहा है कि डीसी को एसी में बदलता है। तीसरा कह रहा है केवल डीसी में प्रयुक्त होता है। कह रहा है ए और बी दोनों। देखो दोस्तों, होता क्या है कि जब आपके घरों में इलेक्ट्रिक करंट आता है तो हम लोग क्या करते हैं, इसको एक इन्वर्टर से भेजते हैं, फिर इन्वर्टर को किससे जोड़ देते हैं, बैटरी से जोड़ देते हैं। होता क्या है, यह इन्वर्टर क्या करता है, एसी करंट को डीसी डीसी में कन्वर्ट करता है, जिससे बैटरी चार्ज करता है। और लाइट करंट जब ऑफ हो जाती है, जब लाइट कट जाती है, तो ये बैटरी से, ये बैटरी से क्या करता है, डीसी करंट ले करके फिर इसको एसी में भी कन्वर्ट करता है। मीन्स दोनों काम करता है। इन्वर्टर जो होता है एसी को डीसी में भी बदलता है और डीसी को एसी में भी बदलता है। तो मेरा ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी मेरा सही हो जाएगा। ए और बी दोनों सही है। तो इन्वर्टर जो होता है वह एसी को डीसी में भी बदलता है और डीसी को एसी में भी बदलता है। तो मेरा तीसरे क्वेश्चन का आंसर कौन सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अब चलिए हम लोग चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। कह रहा है प्रकाश वर्ष लाइट ईयर किसकी इकाई है, इकाई मीन्स यूनिट। जो लाइट ईयर होता है ये किसका यूनिट होता है? कह रहा है दोस्तों कि दूरी का होता है, समय का होता है, गति का होता है, तीव्रता का होता है। तो लाइट ईयर मैक्सिमम बच्चे इसमें गलती कर जाते हैं, वो कह देते हैं कि जो लाइट ईयर होता है वह किसका यूनिट होता है, समय का, जबकि यह क्या है, बिल्कुल गलत है। जो लाइट ईयर होता है, लाइट ईयर मीन्स होता है कि एक वर्ष में लाइट के द्वारा चली गई दूरी को क्या कहा जाता है, एक लाइट ईयर कहा जाता है। जो कि क्या करता है, ये चली गई दूरी की बात कर रहा है, मतलब क्या हो जाएगा, ये दूरी का यूनिट हो जाएगा, दूरी का मात्रक हो जाएगा। जो प्रकाश वर्ष होता है वह किसका मात्रक होता है, वह दूरी का मात्रक होता है। अच्छा, तो एक प्रकाश वर्ष में वन लाइट ईयर में कितना होता है, तो दोस्तों one light year equal to होता है nine point four six into ten to the power fifteen metre होता है। कितना होता है दोस्तों, one light year is equal to approximately लगभग यह यह हो जाएगा one light year is equal to nine point four six into ten के पावर फिफ्टीन मीटर। तो अच्छा, अब इस नाइन पॉइंट फोर सिक्स को लगभग हम लोग टेन लिख सकते हैं। जब ये टेन लिख देंगे तो ये कितना हो जाएगा, तो इसको ऐसे भी लिखा जा सकता है कि one light year is one light year is equal to कितना हो जाएगा, दस के पावर सोलह भी हो सकता है। क्यों? क्योंकि कितना था, nine point four six into ten के पावर फिफ्टीन था, ठीक है, ये फिफ्टीन था तो ये हो गया लगभग दस, तो दस और ये दस के पावर पंद्रह कितना हो जाएगा, दस के पावर सोलह हो जाएगा। ये किसमें हो गया, मीटर में। कभी कभी दोस्तों एग्जाम में एक क्वेश्चन ऐसे दे देगा, दस के पावर तेरह किलोमीटर, तो कंफ्यूज मत होइएगा, किलोमीटर और मीटर को ध्यान रखिएगा, क्योंकि अब एक किलोमीटर में एक हज़ार मीटर होता है, तो मीटर को किलोमीटर में कन्वर्ट करोगे तो क्या हो जाएगा, दस के पावर तेरह मीटर में भी हो जाएगा। अर्थात इसका मतलब क्या हो गया, यह लाइट ईयर किसका यूनिट होता है, यह दूरी का होता है। तो समय का यूनिट क्या होता है दोस्तों, वो समय का यूनिट होता है मीटर। गति गति क्या होता है? जब कोई वस्तु समय बदलने के साथ साथ अपनी स्थिति में परिवर्तन कर रहा हो तो वो वस्तु क्या कहलाती है? गतिशील अवस्था में कहलाती है। चलिए हम लोग आज का क्वेश्चन नंबर पाँच लेते हैं। कह रहा है कि पानी के भरे गिलास में एक बर्फ का टुकड़ा तैर रहा है, बर्फ पिघल जाने पर पानी की सतह क्या होगा? तो बहुत सारे बच्चे इसमें गलती करते हैं, सोचते हैं कि या तो घटेगा या तो बढ़ेगा। ये दो ठो क्वेश्चन पहले काट देंगे कि दो ठो तो सी और डी नहीं होगा, या तो बढ़ेगा या तो घटेगा। तो बहुत दिमाग लगाने के बाद बच्चे का बच्चा कहेगा कि ये क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, जबकि ये क्या है, बिल्कुल गलत है। ऐसा नहीं होता दोस्तों। जब कोई बर्फ का टुकड़ा जब किसी गिलास में की पानी में जब तैर रहा होता है, जब वो बर्फ पिघल जाएगा तो क्या हो जाएगा, पानी का जो सतह होगा बिल्कुल अपरिवर्तित होगा, बिल्कुल क्या होगा, अपरिवर्तित हो जाएगा। अच्छा, कभी कभी क्वेश्चन दोस्तों पूछ लेता है कि पानी का घनत्व ज़्यादा होता है कि बर्फ का, मीन्स जो घन जो डेंसिटी होता है वह वाटर का अधिक होता है कि बर्फ का अधिक होता है। तो दोस्तों याद रखना कि वाटर की जो डेंसिटी होती है वह अधिक होती है और बर्फ़ की डेंसिटी कम होती है। अच्छा, पानी की डेंसिटी अगर अधिक होती है तो कितने डिग्री सेल्सियस पर अधिक होती है? तो यह हमेशा आता है ना, चार डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर वाटर का डेंसिटी सबसे अधिक होगा। चार डिग्री से अगर टेम्परेचर बढ़ेगा तब पर भी डेंसिटी कम होगी, चार डिग्री से घटेगा तब पर भी डेंसिटी कम होगी। अब ऐसा होता क्यों है? देखो दोस्तों, अगर चार डिग्री से कम हो जाएगा तो धीरे धीरे पानी जो होगा बर्फ़ की तरफ बदलना लगेगा। तो हमने बताया ना कि बर्फ़ की डेंसिटी कम होती है। जब बर्फ़ की डेंसिटी कम होती है इसलिए तो कभी कभी किसी बॉटल में क्या करिए, जब हम लोग पानी भर देते हैं और उसको फ्रीजर में रख कर जमा दीजिए, तो आप देखोगे कि पूरा अगर पूरा बॉटल पूरा ऊपर तक पानी से भरा हुआ है तो आपका बॉटल फट भी सकता है। क्यों? क्योंकि उसकी डेंसिटी ज़्यादा होगी तो क्या करेगा वो स्पेस लेगा भरने के लिए। जब स्पेस लेगा तो इसके मालिक्यूल्स दूर दूर फैल जाएंगे। जब दूर दूर फैलने लगेंगे तो मालिक्यूल फैलने लगे तो क्या हो जाएगा, अब इसको ज़्यादा जगह चाहिए क्योंकि आपके पानी पूरा भरे हुए थे, इसलिए क्या हो जाएगा वो बॉटल फट भी जाता है। क्यों? क्योंकि याद रखना, क्योंकि डेंसिटी उसका क्या हो जाता है, कम होता है। याद रखना डेंसिटी कम होता है इसलिए वजह क्या करेगा, जगह ज़्यादा लेगा, क्योंकि वो डेंसिटी का मतलब क्या हो जाएगा, मतलब पार्टिकल दूर दूर होंगे इसमें। डेंसिटी का मतलब क्या होगा, घनत्व का मतलब क्या होगा, ये घनत्व जब, जब, जब देखो मान लीजिए पार्टिकल बहुत पास पास हैं तो घनत्व ज़्यादा कहेंगे, जब पार्टिकल दूर दूर हो जाएंगे तो घनत्व क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो मतलब जो घनत्व कम होगा मतलब वाटर के जो पार्टिकल होंगे वो दूर दूर होने लगेंगे। जब पार्टिकल दूर दूर होने लगेंगे उसका मतलब क्या हो रहा है, घनत्व कम हो रहा है। जब घनत्व कम हो रहा है, पार्टिकल दूर दूर रहे हैं तो क्या हो जाएगा, ऑटोमेटिक है कि बॉटल फट जाएगा।
तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा कि जो पानी का सतह रहेगा वह बिल्कुल क्या रहेगा? अपरिवर्तित रहेगा। वह न तो बढ़ेगा न तो क्या करेगा, घटेगा। चलिए हम लोग चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर छः की तरफ। करा है झूला झूलती हुई किसी लड़की के बगल में अगर कोई और लड़की आकर बैठ जाती है तो उस जो झूले का आवर्तकाल होगा, जो टाइम पीरियड होगा, उसमें क्या परिवर्तन होगा। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। बस यहाँ पर लड़की की बात नहीं है, कोई भी मतलब लड़की बैठ जाए, लड़का बैठ जाए, कुछ भी बैठ जाए, कोई पत्थर रख दो, उससे कोई मैटर नहीं करता है। बस ये इस प्रकार से क्वेश्चन बनाया गया है। तो देखते हैं कि इसका टाइम पीरियड में क्या अंतर आएगा। क्या टाइम पीरियड बढ़ेगा, क्या टाइम पीरियड घटेगा, या टाइम पीरियड अपरिवर्तित रहेगा, या झूला रुक जाएगा। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन यह है। यह मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको अपने नोट्स पर लिख सकते हो। ये जो क्वेश्चन है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें बहुत सारे बच्चे गलती करेंगे, उनको समझ में नहीं आएगा क्या करेंगे कि यह टाइम पीरियड बढ़ जाएगा, टाइम पीरियड घट जाएगा, क्या होगा पता नहीं क्या होगा। आइए देखते हैं क्या होना चाहिए था। देखो अब हम लोग जो physics के फार्मूले की तरफ चलते हैं कि टाइम पीरियड का जो पेंडुलम होता है उसके टाइम पीरियड का फार्मूला क्या होता है, T is equal to, T means time period, two pi root में एल अपान जी हो जाएगा। It means we can say that कि time is directly proportional to the square root of the length of the pendulum, या फिर जो रस्सी लगी है उसके स्क्वायर रूट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। और यही टाइम पीरियड जो होता है इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, मतलब व्युत्क्रमानुपाती है किसके, स्मॉल जी के। मतलब क्या हुआ, अगर लेंथ बढ़ेगा तो टाइम पीरियड बढ़ेगा, लेंथ घटेगा तो टाइम पीरियड बढ़ेगा। स्मॉल जी के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, मतलब व्युत्क्रमानुपाती। स्मॉल जी बढ़ेगा तो टी घटेगा, स्मॉल जी घटेगा तो टी क्या हो जाएगा, बढ़ेगा। लेकिन क्या देख रहे हो दोस्तों कि इसमें कहीं भी यम नहीं है, एम नहीं है कहीं पर भी, एम मतलब इसमें यम नहीं है, मतलब पेंडुलम के मास के ऊपर डिपेंड नहीं करेगा। मतलब जो बच्चा झूले पे बैठकर झूल रहा है उसके मास के ऊपर डिपेंड नहीं कर रहा है टाइम पीरियड ना, मतलब ये जो आवर्तकाल होगा यह मास के प्रोपोर्शनल नहीं होता है। इसका मतलब क्या होगा, मास बढ़े चाहे घटे उसके आवर्तकाल पर, टाइम पीरियड पर कोई प्रभाव नहीं पड़ना है। जब कोई प्रभाव टाइम पीरियड पर नहीं पड़ना है तो इसका मतलब क्या हो जाएगा कि उसके आवर्तकाल में कोई परिवर्तन नहीं होना है। It means we can say that the time period never be change if the mass और इंक्रीज और डिक्रीज। यदि हम लोग मास को बढ़ाते हैं या घटाते हैं तो पेंडुलम के या झूले के टाइम पीरियड पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। I hope आपको दोस्तों अगर, अगर ये चैनल अच्छा लग रहा है, अगर क्वेश्चन अच्छे समझ में आ रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को और वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करिए ताकि और भी आपके अच्छे अच्छे जो दोस्त हैं वो भी इस चैनल का आनंद ले सकें और अच्छे अच्छे क्वेश्चन पढ़ सकें। और दोस्तों आप लोग कमेंट ज़रूर किया करिए, क्योंकि आपके कमेंट करने से हमको मोटिवेशन मिलता है और आपके लाइक करने से हमको मोटिवेशन मिलता है और हम लोग हम क्या करते हैं कि और अच्छे से वीडियो बनाने की कोशिश करते हैं। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन ज़रूर लगाइएगा, क्योंकि अगर आप बेल आइकन दबा दोगे तो जब मैं कोई वीडियो अपलोड करूँगा तो आपको तुरंत उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा और आसानी से आप वीडियो को देख सकते हो और ऐसे ही मज़ेदार क्वेश्चन का आनंद ले सकते हो। तो चलिए हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। स्त्रियों की ध्वनि पतली होती है क्यों? बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है कि स्त्रियों की जो ध्वनि होती है वह क्यों होती है। कह रहा तारत्व अधिक होता है, मीन्स फ्रिक्वेंसी अधिक होता है, तारत्व कम होता है, फ्रिक्वेंसी कम होता है, इनकी इंटेंसिटी ज़्यादा होती है, इनकी इंटेंसिटी कम मतलब तीव्रता अधिक होती है, कम होती है। कौन सा ऑप्शन सही होगा देखते हैं। तो देखो, देखो दोस्तों, जिसकी फ्रिक्वेंसी ज़्यादा होगी, मीन्स तारत्व अगर ज़्यादा होगा तब आवाज़ जो होगा उतना ही पतला होगा। अगर फ्रिक्वेंसी कम होगा तो आवाज़ क्या होगा दोस्तों, मोटा होगा। अब आप समझ चुके होंगे, जब फ्रिक्वेंसी अधिक होगी तो आवाज़ पतली होगी। तो स्त्रियों की आवाज़ पतली होती है कि मर्दों की? तो आप जानते हो कि स्त्रियों की आवाज़ पतली होती है, इसका मतलब क्या होगा, उनकी फ्रिक्वेंसी क्या होती है, ज़्यादा होती है। स्त्रियों की जो फ्रिक्वेंसी होगी वो दोस्तों वो क्या होती है, वो ज़्यादा होती है। तो कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लेता है, बहुत ही कई बार पूछा गया एग्जाम में, कई सारे एग्जामों में पूछा गया क्वेश्चन कि मच्छर के भिनभिनाहट का फ्रिक्वेंसी ज़्यादा होता है कि शेर के दहाड़ने का। तो क्या आंसर होगा, किसकी फ्रिक्वेंसी ज़्यादा होगी? तो दोस्तों मच्छर के भिनभिनाने का जो फ्रिक्वेंसी होगा वो क्या हो जाएगा, वह ज़्यादा हो जाएगा ना, क्योंकि शेर के दहाड़ने का नहीं। हाँ, अगर मैं बात करता एम्पलीट्यूड का ना, आयाम का, तो क्या होता, किसका ज़्यादा होता, वह तब होता शेर का हो जाता ज़्यादा ना, उसका जो लाउडनेस होता, जो आवाज़ का लाउडनेस होता है वह किसमें ज़्यादा होगा, वह शेर में हो जाएगा, लाउडनेस मच्छर में कम होगा। लेकिन अगर बात करेंगे, इसका मतलब क्या हो गया, स्त्रियों की ध्वनि क्या होती है, पतली क्यों होती है, क्योंकि इनकी जो तारत्व होती है वह क्या होती है, कम होती है। मतलब जो फ्रिक्वेंसी होता है, कोई वेव है, अब देख, अब दो वेव देखो, ये ऐसे एक वेव हो गया, एक वेव ऐसे हो गया। तो दोस्तों जो ये नीचे वाला वेव है इसकी फ्रिक्वेंसी ज़्यादा है, इसकी फ्रिक्वेंसी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो इसकी फ्रिक्वेंसी ज़्यादा है, समझ जाइए अब यहाँ पर इसकी फ्रिक्वेंसी ज़्यादा है, तो ये वाला जो आवाज़ होगा ये काफ़ी पतला आवाज़ होगा, ये वाला जो आवाज़ होगा ये क्या होगा, मोटा आवाज़ होगा। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर आठवीं की तरफ हम लोग चलते हैं। कह रहा है स्पष्ट ध्वनि सुनने के लिए श्रोता एवं परावर्तक के बीच में कितनी दूरी है। प्रतिध्वनि मीन्स क्या होता है दोस्तों, इको।
इको आप लोग सुने होंगे, इको। जब बोलते हो आप लोग कोई गाना सुने होंगे, रेशमा तो आवाज़ आता है रेशमा, फिर दोबारा सुनाई देता है ना, सुनते होंगे आप लोग गाना रेशमा तेरे, पता नहीं कैसे गाना होता है, छोड़ो ये सब। तो देखो तो होगा क्या कि आपको जब प्रतिध्वनि मतलब इको सुनना अगर है तो इको सुनने के लिए कुल मिनिमम कितनी दूरी होनी चाहिए। देखो दोस्तों, जो मिनिमम दूरी होना चाहिए वो माना जाता है लगभग सत्रह मीटर या सत्रह मीटर से अधिक दूरी होगा तभी आप प्रतिध्वनि सुन सकते हो। मतलब समझ सकते हो कि जैसे आप कहीं पर खड़े होकर के आप कोई आवाज़ निकाल रहे हो और किसी पहाड़ से किसी सॉलिड कोई बहुत बड़ा चीज़ है और वहाँ से ये दूरी कम से कम मतलब मीन्स सत्रह मीटर दूरी से अधिक या सत्रह मीटर कम से कम हो तब यह आपको आपका ही आवाज़ दोबारा लौट करके तब सुनाई दे सकता है। अगर उससे पहले रहेगा तो नहीं सुनाई देगा। तो क्वेश्चन ये भी बनता है कि अच्छा पहले रहता है तो क्यों नहीं सुनाई देता है। देखो दोस्तों, होता क्या है कि हम जब हम कोई आवाज़ सुनते हैं तो हमारे कान में वह आवाज़ लगभग वन बाई टेन सेकेंड तक रह जाता है। वन बाई टेन सेकेंड तो मतलब मीन्स क्या होगा, अगर वन बाई टेन सेकेंड के पहले अगर कोई आवाज़ आ जाएगा तो वो आवाज़ हमको महसूस नहीं हो पाएगी, मीन्स हमको दोबारा वो आवाज़ नहीं सुनाई दे पाएगी। तो देखो होता क्या है, देखो हम जानते हैं कि लगभग जो साउंड की जो स्पीड होती है ईयर में, लगभग हम मान के चल रहे हैं जो लगभग स्पीड जो होती है दोस्तों वो कितना होता है लगभग, देखो वह लगभग होता है तीन सौ चालीस मीटर प्रति सेकेंड होता है, ठीक है। और जो टाइम लग रहा है कान में रहने का वो कितना लग रहा है कि वन बाई टेन सेकेंड लग रहा है। देखो होगा क्या दोस्तों, मान लीजिए यहाँ पर कोई, यहाँ मान लीजिए कोई क्या है, कोई एक पत्थर है, बहुत बड़ा पहाड़ है, कुछ भी है, और मान लीजिए यहाँ से कोई लड़का खड़े होकर के चिल्ला रहा है ना, तो अब इसका आवाज़ ऐसे जाएगा, फिर यह आवाज़ लौट करके आएगा, फिर इसको सुनाई देगा। मान लीजिए इस बच्चे से इस यहाँ तक की जो दूरी है मान लीजिए कि कितना है, यक्स दूरी है, तो ये उसका आवाज़ कितना दूरी ट्रेवल करेगा, उतना कितना दूरी चलेगा, यक्स मीटर जाएगा और यक्स मीटर आएगा, मतलब वो कुल कितना दूरी चलेगा, वह चलेगा दो यक्स मीटर चलेगा। कितना चलेगा दोस्तों, वह दो यक्स मीटर दूरी चलेगा। अब आइए निकालते हैं यक्स की वैल्यू कैसे निकाल सकते हैं। देखो क्या होता है दोस्तों, स्पीड is equal to होता है, होता है speed is equal to distance upon time. तो स्पीड कितना हमने ले लिया, 340, डिस्टेंस ले लिया दो यक्स अपान टाइम कितना ले लिया, one by ten. One by ten कैसे मल्टीप्लाई करो कितना हो जाएगा, 340 गुणे के वन बाई दस बराबर दो यक्स। तो ये हो जाएगा कितना, जीरो जीरो कट गया तो कितना हो गया चौंतीस बटे के ये दो अपान में लेकर आओ दो is equal to कितना हो जाएगा, यक्स हो जाएगा। तो कितना है, कटने के बाद कितना आ गया दोस्तों, सत्रह आ गया। तो यक्स की वैल्यू सत्रह मिनिमम या सत्रह, कम से कम सत्रह मीटर होना चाहिए, या सत्रह मीटर से अधिक होगा तभी आपको इको सुनाई देगा। तो मेरा आंसर सही कौन सा हो जाएगा, वो आंसर हो जाएगा कि कम से कम सत्रह मीटर दूरी रहना चाहिए तभी आप कोई इको सुन सकते हैं, अदरवाइज वो इको आपको सुनाई नहीं पड़ेगा।
अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर नौ की तरफ। कह रहा है कि पृथ्वी के तल का पलायन वेग कितना होता है। पलायन वेग मीन्स इसके वेलोसिटी कितनी होती है। इसके वेलोसिटी मतलब क्या होता है कि एक ऐसी वेलोसिटी जिस वेलोसिटी से पृथ्वी से कोई ऑब्जेक्ट फेंक दो तो हमारे इन्वायरमेंट के, हमारे ग्रेविटेशनल फील्ड के बाहर चला जाए, फिर वह पृथ्वी पर दोबारा लौट करके न आए। तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तो समझने की कोशिश करते हैं कि ये इसका सही आंसर क्या है। इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं आपको। कह रहा है कि कि 9.8 मीटर पर सेकंड से फेंक देंगे तब वो नहीं आएगा, 9.8 किलोमीटर पर सेकंड से फेंक देंगे तब नहीं आएगा, फिर कह रहा है ग्यारह दशमलव दो मीटर पर सेकंड से फेंक देंगे तब नहीं आएगा, और ग्यारह दशमलव दो मीटर पर सेकंड से फेंक देंगे तब नहीं आएगा। तो सही आंसर कौन सा होगा दोस्तों? ट्राई करिए, ट्राई करिए, सही आंसर कौन चूज करिए। कोई भी अपने मन में कोई आंसर चूज कर लिया करिए, उससे क्या होता है कि आप जब गलत होता है सही होता है आपको आंसर याद हो जाता है। और साथ ही साथ आप लोग इसका नोट्स भी बनाया करिए। जब नोट्स बनाते रहेंगे तो भाई कोई भी ब्रह्मा नहीं है कि एक बार पढ़ लिया तो उसको हमेशा के लिए याद हो जाएगा। तो उसको आप नोट्स पर लिखते रहेंगे तो धीरे धीरे आपको एक समय ऐसा होगा ढेर सारे क्वेश्चनों का कलेक्शन हो जाएगा और आपको ये सब चीज़ें याद रहेंगी। और ये सब चीज़ें भाई नॉर्मल क्वेश्चन सबको आनी भी चाहिए। हमारी दुनिया में जो घटना घट रही है तो क्यों, कहाँ, कैसे, वो मैं जो मैक्सिमम पार्ट होते हैं वह Physics के ही होते हैं। सूरज का रंग, रंग लाल क्यों दिखाई देता है, तो हम लोग धूप में काला कपड़ा पहनते हो तो ज़्यादा गर्मी लगती है, सफ़ेद पहनते हो तो कम गर्मी लगती है, क्यों? ऐसे बहुत सारे क्वेश्चनों को हम लोग यहाँ पर लेकर आएंगे और बात करेंगे कि हम लोग जब कोई गर्म चीज़ छूते हैं हमको क्यों गर्म ही लगती है, या फिर जब बुखार आ जाता है तो क्यों हमको ठंडी लगती है। ऐसे बहुत सारे क्वेश्चनों का हम लोग यहाँ पर जवाब ढूंढने की कोशिश करेंगे इस चैनल पर। और यहाँ पर बहुत ही प्यारे प्यारे क्वेश्चन होंगे। अभी तक तो मेरा यह कुल मिला के तीसरा वीडियो ही है और आगे आने आने वाले, आगे आने वाले समय में आप लोग और अच्छे अच्छे वीडियो भी देखोगे। और मैं इस पर टॉपिक वाइज भी बोर्ड पर इस पर पढ़ाऊंगा भी आप लोगों को, घबराइएगा नहीं, सब धीरे धीरे सब वीडियो आपको आती रहेंगी। चलिए तो इसका आंसर देखते हैं क्या हो जाएगा। पृथ्वी के तल का पलायन वेग, पलायन मतलब कि एक ऐसी वेलोसिटी जिस वेलोसिटी से किसी भी ऑब्जेक्ट को अगर अर्थ से फेंक दिया जाए तो क्या हो जाएगा, तब वह ऑब्जेक्ट जो होगा वह धरती पर न आए। तो ऐसी कौन सी मिनिमम वेलोसिटी होगी, वह मिनिमम वेलोसिटी होती है दोस्तों कितना होता है, वह ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर प्रति सेकंड। याद रखना मीटर प्रति सेकंड नहीं, किलोमीटर प्रति सेकंड। ग्यारह दशमलव दो किमी प्रति सेकंड से अगर किसी भी ऑब्जेक्ट को अगर क्या करोगे, अगर आप फेंक दोगे तो वो ऑब्जेक्ट दोबारा धरती पर लौट करके नहीं आएगा। अर्थात मेरा ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, ग्यारह दशमलव दो। अच्छा, अगर आपसे पूछा जाए कि अगर चंद्रमा का इसके वेलोसिटी जो होगा यह पृथ्वी के ग्यारह दशमलव दो किमी प्रति सेकेंड से कम होगा या फिर ज़्यादा होगा? तो आपका आंसर क्या होगा दोस्तों? याद रखना वो आंसर क्या होगा, कम होगा। जहाँ पर ग्रेविटी जितनी कम होगी वहाँ पे उसकी वेलोसिटी भी क्या होगी, उतनी ही कम होगी, मतलब आसानी से ग्रेविटेशनल फील्ड से उसके बाहर चली जाएगी। ठीक है दोस्तों, अगर बात किया जाए कि हमारे मून का जो ग्रेविटेशनल एसेलरेशन होता है वह कितना होता है, अपने अर्थ का ग्रेविटेशनल एसेलरेशन कितना होता है, वो होता है 9.8 मीटर पर सेकेंड होता है। ये स्मॉल जी की वैल्यू होती है, मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो अच्छा, तो कभी कभी पूछ लिया जाता है कि स्मॉल जी का यूनिट क्या होता है, तो याद रखना मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होता है। अच्छा, स्मॉल जी होता है या क्या होता है, यह एक वेक्टर क्वांटिटी होता है, या क्या होता है, यह भी एक एसेलरेशन होता है जिसे हम लोग क्या कहते हैं, ग्रेविटेशनल एसेलरेशन। अगर स्मॉल जी की बात कर रहे हैं तो कभी कभी एक क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, what is the free fall. Free fall क्या होता है दोस्तों? फ्री फॉल बहुत ही प्यारा क्वेश्चन। फ्री फॉल, चलिए बताइए फ्री फॉल क्या होता है, जल्दी जल्दी जल्दी। फ्री फॉल क्या होता है? अगर कोई भी ऑब्जेक्ट पृथ्वी की तरफ वह गिर, गिर रहा हो, लेकिन उस ऑब्जेक्ट पर कोई भी एक्सटर्नल फोर्स न लग रहा हो एक्सेप्ट टू ग्रेविटी, ग्रेविटी के अलावा अगर उस पर कोई भी किसी प्रकार का फोर्स नहीं लग रहा है तो बॉडी क्या हो रही है, फ्री फॉल हो रही है होती है। और उस बॉडी में कितना एक्सेलरेशन जनरेट हो जाएगा, उस बॉडी में एक्सेलरेशन 9.8 मीटर पर, पर सेकेंड स्क्वायर का त्वरण उस बॉडी में उत्पन्न, त्वरण, त्वरण मीन्स एक्सेलरेशन उत्पन्न हो जाएगा। अब आइए चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर दसवें की तरफ। क्वेश्चन नंबर दस क्या है, कर रहा है, कर रहा है कि एक अश्व शक्ति क्या होता है, एक अश्व शक्ति में एक हॉर्स पावर कितना के बराबर होता है। देखो हॉर्स पावर पहले देख लो, पावर, पावर समझ रहे हो, पावर मतलब शक्ति, पावर इक्वल टू होता है डब्ल्यू बाई टी होता है। कितना होता है दोस्तों, डब्ल्यू बाई टी होता है यह। तो पावर इक्वल टू शक्ति बराबर होता है कार्य अपान समय, इसको अगर हिंदी में बोले तो हो जाएगा कार्य, अरे सॉरी, कार्य अपान समय। ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका दोस्तों शक्ति हो जाएगा। क्या हो जाएगा, शक्ति। तो कार्य करने की दर को क्या कहा जाता है, शक्ति कहा जाता है। क्या कहा जाता है, कार्य करने की दर को शक्ति कहते हैं। या अंग्रेजी में बोले तो the rate of doing of work is called the power. कोई भी मशीन कितना तेजी से काम करती है वह उसकी क्या कहलाती है, शक्ति कहलाती है। अच्छा दोस्तों, तो शक्ति की यूनिट क्या होती है, तो शक्ति की जो यूनिट होती है वो होती है वाट। क्या होती है दोस्तों, ये होती है वाट होती है। तो वाट, तो उसी प्रकार अश्व शक्ति, अश्व शक्ति भी एक शक्ति का ही यूनिट है, लेकिन यह बहुत बड़ी यूनिट होती है। तो ये पूछ रहा है कि एक अश्व शक्ति, एक एच पी, एक हार्स पावर में कितनी शक्ति होती है? तो कितनी होती है दोस्तों? सात सौ छियालीस वाट होता है। एक horse power is equal to सात सौ छियालीस वाट होता है। तो वाट किसकी यूनिट होती है, किसका मात्रक होता है? वो होता है शक्ति का मात्रक होता है वाट। या शक्ति की यूनिट क्या होती है? वाट होती है, जो एक वाट बराबर सात सौ छियालीस वाट होता है। वीडियो देखने के लिए thank you दोस्तों।